नमस्कार GS Galaxy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए एनसीईआरटी की श्रृंखला का चैप्टर नंबर 12 आज हम लोग जो है वो कैरी ऑन किया जाएगा। तो चैप्टर नंबर 12 का टाइटल क्या है? इमारतें, चित्र तथा किताबें। इसका पीडीएफ जो है आप लोगों को पहले ही दिया जा चुका है। जो भी नए लर्नर्स हैं वीडियो को देख रहे हैं, लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप का आईडी है, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जो है <clears throat> Telegram का आईडी दिया हुआ है, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी क्लासेज हैं उसका पीडीएफ जो है व्हाट्सएप ग्रुप पे ही यूजुअली ज़्यादा शेयर किया जाता है। तो चलिए आज का टाइटल है इमारतें, चित्र तथा किताबें, कैसे जो है इनसे हमें इतिहास के निर्माण के बारे में पता चलता है। तो इसी चैप्टर को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास किया जाएगा। हर चैप्टर की तरह जो मैंने आप लोग को बताया था कि किसी कहानी के साथ ये चैप्टर की शुरुआत होती है। मरुत्सामी और लौह स्तंभ क्या है? तो मरुत्सामी जो है करें उनका भाई उसे कुतुब मीनार दिखाता हुआ प्रसिद्ध लौह स्तंभ के सामने ले जाता है। कुतुब मीनार दिल्ली में छतरपुर के पास में, जिसको भी आ, अगर दिल्ली आना है तो एक बार जरूर इस ऐतिहासिक इमारत को विजिट कीजिए। उसी के बगल में जो है चंद्र विक्रमादित्य का लौह स्तंभ जो है वो आपको दिखेगा। तो लौह स्तंभ के बारे में कह रहे हैं कि ये सात दशमलव दो मीटर ऊंचा है और तीन टन के लगभग जो है इसका वजन है। इस पर खुदे अभिलेख में चंद्र नाम के एक शासक का जिक्र है। वैसे ऑप्शनल का बैच रहता है तो ऑप्शनल के बैच में यहाँ पे कई सारे हिस्टोरिकल हिस्टोरिकल डिबेट्स होते हैं, तो उनको हम लोग यहाँ पे नहीं देखा जाएगा। CLASS 6 की एनसीईआरटी है, बस बेसिक इसका इंट्रोडक्शन लेते हुए आगे मूव करना है। कह रहे हैं ईंटें और पत्थरों की इमारतें जो हैं वो उनसे हमें क्या पता चलता है। तो स्तूप है, स्तूप को कह रहे हैं कि इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, टीला होता है या ढूहा होता है। ये जो स्तूप पे एक ढेर आप देखते हैं ये क्या है, ये टीला या ढूहे का निर्माण करता है। फिर कह रहे हैं यह गोल भी हो सकता है और कभी-कभी जो है यह लंबे तथा छोटे आकार में भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि वो स्तूप कौन सा है। फिर कह रहे हैं स्तूप के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पथ होता है। तो इसे क्या कहेंगे, यहाँ पे स्तूप आप लोग देख रहे हैं तो इसके चारों तरफ ये जो है ये प्रवेश द्वार है। प्रवेश द्वार को इसमें इनकी भाषा में तोरण द्वार कहा जाता है, तोरण द्वार कहा जाता है। Then after यहाँ से प्रवेश करने के पास ये जो मंदिर में जैसे हम लोग घूमते हैं ये क्या है, ये प्रदक्षिणा पथ है। तो चारों तरफ जो गोल गोल घूमने के लिए ये प्रदक्षिणा पथ है, ये वेदिका है, ऊपर जो है वो महावेदिका है। यहाँ पे तीन तीन का आपको ये सिंबल दिखेगा, हर जगह पे ये तीन तीन का सिंबल दिखेगा। ये तीन तीन का सिंबल क्या है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न के सिद्धांत को दिखाता है। बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि और धम्मम शरणम गच्छामि, जो उनके थ्री जीवेल्स हैं उसके बारे में चर्चा करता है। तो करें स्तूप के अंदर कभी कभी एक छोटा सा डब्बा रखा जाता है जिसमें महात्मा बुद्ध के या उनके जो शिष्य हैं उनके जीवन से जुड़ी हुई कुछ अवशेष को रखा जाता है। महात्मा बुद्ध के मरने के बाद नौ स्तूपों का निर्माण कराया गया था। उनके अस्थि अवशेषों पर उसे पारिभोगिक स्तूप कहा जाता है। आगे चल करके सम्राट अशोक रहते हैं। सम्राट अशोक ने चौरासी हज़ार स्तूपों का निर्माण करवाया हुआ था। तो इस तरीके से क्या है, इस तरीके से ये स्तूपों का जो है आ, एक उसमें जो अस्थि अवशेषों का जो है ये डिटेल दिया गया है। आगे फिर कह रहे हैं कि इस पे रास्ते पर एक रेलिंग होता है। रेलिंग को क्या वो मैंने आपको बता दिया, इसे वेदिका कहा जाता है। वेदिका में भी प्रवेश द्वार होता है। प्रवेश द्वार को जो है तोरण द्वार कहा जाता है, उसे भी मैंने आप लोग को बता दिया। अब मंदिर कह रहे हैं कि मंदिर क्या है, जैसे बौद्ध धर्म में स्तूप कहा जाता है, उनका जो पूजा का स्थल है, वैसे ही हमारे यहाँ पर टेंपल जो है, मंदिर जो है वो एक धार्मिक आस्था का प्रश्न है। तो मंदिर तीन प्रकार के हैं, नागर शैली है, बेसर शैली है और द्राविड़ शैली है। तो उन्हीं मंदिरों के बारे में यहाँ पे बता रहे हैं कि मंदिर में क्या होता है। मंदिर में एक मुख्य गर्भगृह होता है, उसी मुख्य गर्भगृह में मुख्य देवता की आकृति रखी जाती है और उसी तरीके से जैसे एक मंदिर का पूरी टोपोलॉजी अगर लिया जाए तो नागर शैली के मंदिर में ये क्या हो जाएगा, ये प्रवेश द्वार हो जाएगा। प्रवेश द्वार के साथ ये क्या है, प्रवेश द्वार के साथ ये अर्ध मंडप है। अर्ध मंडप के साथ ये क्या है, अर्ध मंडप के साथ ये महामंडप है। महामंडप के बाद ये क्या है, महामंडप के बाद ये अंतराल है। अंतराल के बाद क्या है, अंतराल के बाद जो है वो गर्भगृह है। गर्भगृह के ऊपर क्या है, तो यही जो है इनका गर्भगृह के ऊपर जो है इसे शिखर कहा जाता है, इसे शिखर, द्राविड़ शैली में इसे विमान कहा जाता है। इसी गर्भगृह के चारों तरफ ये क्या हो जाएगा, गर्भगृह के चारों तरफ ये प्रदक्षिणा पथ हो जाएगा, प्रदक्षिणा पथ हो जाएगा। और यहीं पे क्या है, यहीं पे चार जो है वो सब श्राइन्स के रूप में होंगे और ये चार जो उपगर्भगृह के रूप में होंगे इनको और ये पांचवा मिला के इसे क्या कहा जाता है, इसे पंचायतन कहा जाता है, इसे पंचायतन शैली कहा जाता है।
तो मंदिर का जो है ये पूरा मैंने आपको एक जो टोपोलॉजी है उसे बता दिया। ये एडवांस बुक्स में जब आप लोग आएँगे तो नागर शैली क्या है, द्राविड़ शैली क्या है, बेसर शैली क्या है, इनमें समानताएँ और असमानताएँ क्या है, उसे जब हम लोग मेंस के पर्सपेक्टिव में देखा जाएगा वहाँ पर इन डिटेल में चर्चा किया जाएगा। फिर आगे कह रहे हैं कि कुछ पहाड़ों को काट करके जो है वो एकात्मक शैली के मंदिर बनाए गए हैं, मोनोलिथिक टेंपल बनाए गए हैं। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि पत्थरों को कैसे जो है वो आ, काटा छाटा जाता था, तो उसी पर्वत को काट करके यहाँ पे पिक में आप देख रहे हैं ऊपर ये पहाड़ है और इसी के इस हिस्से को काट करके मंदिर के विभिन्न सारे उसके निर्माण को किया गया है। अब आगे कह रहे हैं कि इस तरीके से मंदिरों की सजावट किया जाता था। मंदिरों में जो भी भक्त आते थे उनके द्वारा जो उपहार या चढ़ावा किया जाता है, इससे जो है किसी भी मंदिर की अपने आ, जो भी एक्सपेंसेस होते हैं उसको जो है वो मैनेज किया जाता है। अर्ली मिडिवल HISTORY में अगर आप लोग आएँगे, पूर्व मध्यकाल में आएँगे तो वहां पर पूर्व मध्यकाल में आप लोगों को टेंपल इकोनॉमी दिखेगा, मंदिर अर्थव्यवस्था दिखेगा और उसी मंदिर अर्थव्यवस्था के साथ साथ देवदासी प्रथा का भी उदाहरण देखने को मिलता है। चलिए, तो अब वास्तुकला का क्षेत्र हो गया। अब ये चित्रकला को कह रहे हैं कि चित्रकला क्या है, तो अजंता की गुफाएँ जो है वो चित्रकला के पेंटिंग आर्ट के one of the finest examples को शो करते हैं। तो ये जो पेंटिंग आर्ट है वो किसके लिए है, वो बौद्ध भिक्षुओं के लिए जो है वो किए गए हैं। गुफाओं के चित्र जो है मसालों की रोशनी में क्या किए गए थे, गुफाओं के चित्र मसालों की रोशनी में बनाए गए थे। तो इस तरीके से क्या था, इस तरीके से चित्रों के रंग जो है वो चमकदार होते थे तथा ये रंग क्या थे, जो भी गुफाओं में, अजंता की गुफाओं में या भीमबेटका की गुफाओं में जो चित्र मिलते हैं, भीमबेटका कहाँ पे है इस पे क्वेश्चन पूछा गया है, एमपी के रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है। वी एस वाकणकर रहते हैं, 1957 के लगभग में उन्होंने भीमबेटका की गुफाओं की खोज किया हुआ था। तो यहाँ पे जो रंग है लगभग आप देखेंगे तो हजारों वर्षों से ये जो पेंटिंग है वो आज भी हम लोगों को मिलते हैं। तो किन रंगों का प्रयोग किया गया है, तो रंग के रूप में खनिज रंगों का, मिनरल कलर्स का जो है वो यूज किया गया है। तो चित्रों के रंग कैसे होते थे, चित्रों के रंग चमकदार हैं तथा ये कैसे बनाए गए थे, पौधों तथा खनिजों के प्रयोग से इसे बनाया गया था। पौधों तथा खनिजों के प्रयोग से इसे बनाया गया था। अब आगे कहते हैं पुस्तकों की दुनिया क्या है, तो करें एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य है सिलप्पादिकारम है। इस पर मैंने आप लोगों को कई बार चर्चा किया हुआ है। सिलप्पादिकारम जो है, और इस पे कई बार प्रश्न भी पूछा गया है। इलांगो आदिगल रहते हैं, इलांगो आदिगल ने इसकी रचना किया हुआ था।
सिलप्पाधिकारम में कोवलन और कन्नगी की कथा थी, उसके बारे में भी मैंने बताया था। कोवलन जो है वो चोल देश के एक बड़े व्यापारी रहते हैं, कन्नगी उनकी पत्नी रहती हैं। कोवलन का व्यापार के सिलसिले में बाहर आना जाना रहता है और इस प्रकार क्या रहता है और इस प्रकार <clears throat> इसी व्यापारिक दृष्टिकोण में उनका एक दूसरी स्त्री के साथ आकर्षण होता है। अपनी पत्नी को छोड़ देते हैं, दूसरी स्त्री के आकर्षण में पूरे व्यापार को ये बर्बाद कर देते हैं। व्यापार जब बर्बाद होता है तो आईफिल माधवी उनका नाम रहता है, माधवी ने इन्हें त्याग दिया। फिर कोवलन जो है लौट करके अपने घर आते हैं। इनकी पत्नी कन्नगी जो रहती हैं वो एक पतिव्रता नारी के रूप में रहती हैं, उन्होंने इन्हें स्वीकार किया। ठीक है, एक दक्षिण भारत में इसे महाकाव्य के रूप में, जैसे हमारे यहाँ पे रामायण और महाभारत को लिया जाता है, सिलप्पाधिकारम का जो महत्व है वो साउथ इंडिया में उसी रूप में है। तो आगे फिर क्या होता है, कन्नगी जो है इनको स्वीकार करती हैं। चोल देश में इन लोगों की बहुत बदनामी हुआ रहता है। वहां से निकल करके कहाँ जाते हैं, वहां से चोल देश को छोड़ करके नीचे पांड्य देश में, जो साउदर्न तमिलनाडु का एरिया है, वहां पे जाते हैं। तो पांड्य देश में जाएंगे, वहां पर एक इनकी जो है हाथ का कंगन बेचने के लिए जाते हैं और आ, शाही कंगन चुराने का आरोप जो है वो कोवलन पे लगता है। और इसी आरोप में जो पांड्य देश के राजा नेदुंजेलियन रहते हैं, उन्होंने इनको फांसी की सजा दे दिया। तो चूंकि ये कोई चोरी नहीं किए हुए थे, ये इनकी पत्नी का कंगन रहता है। कन्नगी जो रहती हैं वो दूसरे कंगन को लेकर के दरबार में आती हैं। नेदुंजेलियन जो है धर्मपरायण शासक रहते हैं, उनको अपनी गलती का एहसास होता है और इस गलती के एहसास के साथ वो क्या करते हैं, पश्चाताप में उन्होंने अपने प्राणों को त्याग दिया। अब इसके आगे क्या होता है, इसके आगे फिर से कन्नगी जो है उनका क्रोध शांत नहीं होता है और उनकी क्रोधाग्नि में पूरा मदुरा शहर जल करके खाक हो जाता है। तो उस पूरी कहानी में केंद्र में सिलप्पाधिकारम जो हाथ का कंगन है, इसलिए इसका ना, नाम जो है सिलप्पाधिकारम। और रचनाकार कौन रहते हैं, रचनाकार जो है वो इलैंगो आदिगल रहते हैं। ठीक है, तो आज भी जो है वो कन्नगी की पूजा जो है वो दक्षिण भारत में किया जाता है, एक सतीत्व की मूर्ति के रूप में जो है उनको पूजा जाता है। आगे फिर कह रहे हैं कि अगला जो महाकाव्य है तमिल महाकाव्य, वो मणि मेखलय है। ये भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा गया है। तो मणि मेखलय की रचना किसने किया था, सीतलय सतनार ने किया था। मणि मेखलय की रचना किसने किया हुआ था, सीतलय सतनार ने किया हुआ था। तो इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें कोवलन और माधवी, अच्छा वो माधवी नाम की जो स्त्री रहती हैं उनके साथ इनका जो है आकर्षण रहता है, जिस माधवी ने इनको फिर से भगा दिया था। तो माधवी के गर्भ से एक बेटी हुई थी, उसी बेटी के बारे में कहानी है। ठीक है।
कोवलन तो मर चुके हैं ना, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, कोवलन नहीं, कन्नगी जो है, कन्नगी तथा माधवी की बेटी के बारे में कहानी है। तो आगे चल करके ये माधवी की बेटी जो रहती है वो बौद्ध धर्म को अंगीकार कर लेती हैं। तो अब अगला हेडिंग ये क्या कह रहे हैं कि पुरानी कहानियों का संकलन तथा संरक्षण कैसे किया जाता था। तो पुराण का ये शाब्दिक अर्थ जो है वो कह रहे हैं कि पुराण का शाब्दिक अर्थ जो है वो आ, कहानी के रूप में ही है या पुराने ग्रंथों के रूप में है। इसमें किसके बारे में, जो भी हमारे माइथोलॉजिकल गॉड हैं, जैसे विष्णु हैं, शिव हैं, दुर्गा हैं, पार्वती हैं, इनके बारे में जो है इनकी कहानियों के बारे में चर्चा मिलता है। पुराण किस भाषा में लिखे गए हैं? संस्कृत के श्लोक के रूप में लिखे गए हैं। और इसके बाद जो महाकाव्य साहित्य आते हैं, विष्णु पुराण जो है वो मौर्य वंश के इतिहास को जानने के प्रमुख स्रोत के रूप में है। फिर इसके आगे ये बता रहे हैं कि जो महाकाव्य है महाभारत और रामायण है, और इन महाकाव्यों से क्या है, इन महाकाव्यों से जो है वो तत्कालीन परिवेश के जो है वो सामाजिक स्थिति के, आर्थिक स्थिति और राजनीतिक स्थिति के बारे में चर्चा मिलता है। महाभारत में कह रहे हैं कि महाभारत में कौरव और पांडवों की कथा को बताया गया है। अब इसी कथा के माध्यम से 500 ईसा पूर्व के लगभग में जो है क्या आर्थिक स्थिति रहती है, राजनीतिक व्यवस्था में कौरव कहाँ पे हैं, कौरव जो है वो दिल्ली का वही इंद्रप्रस्थ का जो या कुरुक्षेत्र का जो क्षेत्र है वहाँ का वो हुआ। तो और भी अन्य राजाओं के बारे में चर्चा किया गया, जैसे महाभारत में ही अंग देश के राजा कर्ण रहते हैं, अंग देश आज का भागलपुर का क्षेत्र है। तो उस समय काल की राजनीतिक स्थिति, सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति के बारे में चर्चा मिलता है। फिर आगे कह रहे हैं कि महाभारत दोनों को ही व्यास नामक ऋषि ने क्या किया था, व्यास नामक ऋषि ने संकलित किया हुआ था, और रामायण को जो है वो वाल्मीकि जी ने जो है वो लिखा हुआ था। ये सारे पीसीएस के क्वेश्चन हैं और यहाँ से कुछ जय संहिता, सहस्त्र संहिता, इन सब पर भी प्रश्न पूछा जाता है। आगे फिर कह रहे हैं विज्ञान की पुस्तक क्या है, तो गणितज्ञ तथा खगोल शास्त्री हैं, इनका नाम क्या है, आर्यभट्ट ने संस्कृत में कौन सी पुस्तक लिखा था, आर्यभट्टियम पुस्तक लिखा हुआ था। तेईस वर्ष की अवस्था में ही गुप्त काल में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य रहते हैं, उनके समय काल की ये विभूति है। मात्र तेईस वर्ष की अवस्था में इन्होंने आर्यभट्टियम नामक ग्रंथ लिखा था और इस ग्रंथ में इन्होंने ग्रह नक्षत्र और तारों का जो भी स्थिति है उसके बारे में चर्चा किया था, जिसे सैकड़ों वर्षों के बाद यूरोप में जो है जब पुनर्जागरण का काल आता है वैज्ञानिक तरीके से वो प्रूव होता है। तो इस तरीके से ग्रहण के बारे में जो सूर्य ग्रहण है और चंद्र ग्रहण है, सारे ग्रह जो हैं वो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, हेलियोसेंट्रिक जो थ्योरी है उसके बारे में इन्होंने अपने ग्रंथ में चर्चा किया हुआ था। भारत में ही ज़ीरो के शून्य का आविष्कार जो है वो भारत में ही हुआ था। वो सुने होंगे, जब ज़ीरो दिया मेरे भारत ने दुनिया को तब गिनती आई। तो इस तरीके से क्या है, इस तरीके से गिनती की यह पद्धति अरबों द्वारा अपनाई गई तथा यूरोप में धीरे धीरे ये फैल गया था। ठीक है, तो ये कुल मिलाकर के क्या है, ये कुल मिलाकर के हमारे जो है कह सकते हैं कि एक प्राचीन भारत में किस तरीके से इमारतों से, भवनों से, चित्रकला के माध्यम से और साहित्यिक स्रोतों के माध्यम से जो इतिहास का निर्माण होता है उस पर यह चैप्टर डेडिकेटेड है। तो यहाँ पर आकर के ये आपका कंप्लीट होता है, CLASS 6 की एनसीईआरटी जो है वो कंप्लीट होती है। तो चलिए स्टूडेंट मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और वहां पर हम लोग जो है आ, क्लास सेवेंथ की जो एनसीईआरटी है मध्यकालीन भारत से वो रिलेटेड है, मेडाइवल HISTORY से रिलेटेड है, उसे हम लोग कैरी ऑन किया जाएगा। तो ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then wish you all the best, thank you.